जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी का हम सबके चैनल ईपीएस पर। दोस्तों कंटिन्यू करते हैं करंट अफेयर की क्लास। आज दोस्त दोस्तों ये करंट अफेयर का फोर्टी नम फोर्टी वन नंबर का लेक्चर है। इससे पहले दोस्तों ऑलरेडी मैं चालीस लेक्चर अपने चैनल, बहुत से दोस्तों को मेरे चैनल का नाम नहीं पता है, वो कमेंट में बार बार पूछ रहे कि क्या मैम आप पढ़ाते भी हैं, आपके चैनल का नाम क्या है। तो दोस्तों मेरे चैनल का नाम है E P S by Preeti Singh. आपको सर्च करना है E P S by Preeti Singh. दोस्तों जब आप मेरे चैनल को सर्च करेंगे तो आपको जाना है प्लेलिस्ट पे। कहाँ पर जाना है? प्लेलिस्ट में। वहाँ पर दोस्तों आपको जीएस सेकंड के थर्टी टू लेक्चर मिलेंगे प्लेलिस्ट में और फोर्टी लेक्चर मिलेंगे आपको करंट अफेयर के। दोस्तों अगर आप वो करंट अफेयर की क्लासेस मेरी रोज़ कंटिन्यू देखते हैं तो आपको स्टेट लेवल के PCS और आप चाहे को, कोई से भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों वो क्लासेस मैं ऐसे डिज़ाइन कर रही हूँ कि आपको सभी एग्ज़ाम में पूरी पूरी मदद करेगी। तो दोस्तों आज की फोर्टी नौ फोर्टी वन नंबर मतलब कि इकतालीस नंबर की कक्षा शुरू करते हैं एक प्यारे से कोट के साथ कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, यूं थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, यूं थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो दोस्तों आप सभी को पता है ये मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट कोट है, क्योंकि दोस्तों जो इसकी लाइंस है वो हमें इतना ज़्यादा प्रोत्साहित करती है आगे बढ़ने के लिए कि ये हमें ये शिक्षा देती है, इससे हमें यही प्रेरणा मिलती है कि हमें दोस्तों कभी भी थक कर नहीं बैठना है। हमें जो भी अपना एम है जब तक हम उसे अचीव नहीं कर लेते हैं तो हमें बिल्कुल भी हार नहीं मान माननी है, बिल्कुल भी थक कर नहीं बैठना है, हमें रोज़ अभ्यास करना है और रोज़ आगे बढ़ते जाना है। दोस्तों अगर हम रोज़ अच्छे से पढ़ाई करेंगे, हंड्रेड परसेंट फोकस अपनी पढ़ाई पर करेंगे तो जल्द से जल्द हम अपने जो भी हमारा टारगेट है उसको ज़रूर अचीव करेंगे। तो मेरी सभी दोस्तों से यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वो हंड्रेड परसेंट फोकस अपनी पढ़ाई पर करें और इधर उधर के चक्करों में उन्हें नहीं पड़ना है। अब इधर उधर के चक्कर कैसे होते हैं ये सब तो आप समझ ही गए होंगे कि मेरा इशारा कहाँ पर है। तो दोस्तों इसी मोटिवेशनल कोट के साथ कंटिन्यू करते हैं आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास। आज दोस्तों मैंने काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन लिया है। पहला ही क्वेश्चन लिया है दोस्तों मैंने जीआई टैग से। आप सभी को पता है जो अपने स्टेट लेवल के PCS के एग्जाम होते हैं वहाँ पर जीआई टैग से क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो अब मैं हर कक्षा में जो करंट अफेयर की ले रही हूँ, जो भी नए जीआई टैग मिले हैं किसी जिस भी स्टेट को मिले हैं, तो मैं आपको साथ साथ वो कवर कराते हुए चल रही हूँ। सेकंड खबर लिया है दोस्तों मैंने अग्नि फाइव मिसाइल से। अग्नि फाइव मिसाइल दोस्तों ये टॉपिक हो जाता है अपना साइंस एंड टेक का। मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि अपने <clears throat> जो स्टेट लेवल के PCS के एग्ज़ाम है दोस्तों, वहाँ पर साइंस टेक हो गया, अपना इकोनॉमी हो गया, अपना इन्वायरमेंट हो गया। दोस्तों यहाँ से करंट से रिलेट करके क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं बोलती हूँ कि करंट अफेयर की संख्या अपने स्टेट लेवल के PCS में 35 से 40 होती है। कितनी होती है? 35 से 40। तो अपने को दोस्तों करंट अफेयर हल्के में नहीं लेना है, रोज आधे से एक घंटा अपने को करंट अफेयर के लिए निकालना ही निकालना है, रोज आधे से एक घंटा अपने को करंट अफेयर पढ़ना ही पढ़ना है। दोस्तों फिर मैंने लिया है क्वेश्चन अपना जो संयुक्त ये सैन्य अभ्यास चल रहे हैं उनसे क्वेश्चन लिया है, और क्वेश्चन लिया है दोस्तों मैंने अपना जो ये चक्रवाती तूफान है। तो दोस्तों इसे मैं आज आपको डिटेल में समझाऊंगी कि कहाँ पर अपना तंदूरी, जैसे तंदूरी लाल, तंदूरी लाल चने को क्या मिला है, जीआई टैग मिला है, किस स्टेट ने दिया है, तो ये सब डिटेल में आज मैं चर्चा करने जा रही हूँ। तो ध्यान से कक्षा को देखिएगा, सुनिएगा और अपने नोट्स बनाइएगा। दोस्तों पहला ही क्वेश्चन है कि हाल ही में, क्या दोस्तों हाल ही में किस राज्य के, क्वेश्चन है दोस्तों हाल ही में किस राज्य के तंदूर लाल चने, क्या है दोस्तों क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य के तंदूर लाल चने को जीआई टैग मिला है? तो दोस्तों ये मिला है तेलंगाना को। किसको दोस्तों? तेलंगाना। तेलंग जो तेलंगाना है, तेलंगाना राज्य के तंदूर लाल चने को क्या मिला है? अपना जीआई टैग मिला है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि आ, किसे किसे मतलब तंदूर लाल चने किस राज्य के, किस राज्य के तंदूर लाल चने को जीआई टैग मिला है, और आपको ऑप्शन में दे दे मध्य प्रदेश के, यूपी के, आंध्र प्रदेश के, या फिर राजस्थान के, या फिर तेलंगाना के, तो आपको आंसर में क्या लगाना है दोस्तों? आपको आंसर में लगाना है तेलंगाना। जो तेलंगाना तेलंगाना है इसके तंदूर लाल लाल चने को क्या मिला है दोस्तों? ये मिला है जीआई टैग। ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों ये तो हुई करंट की बात। आप सभी को पता है प्रीति मैम के पढ़ाने का तरीका। दोस्तों हम जैसे कोई भी स्टेट होता है तो मैं उसके बारे में ना सिर्फ जो करंट में चीज़ें होती है उसकी जानकारी आपको देती हूँ, बल्कि दोस्तों साथ साथ में जो उसका स्टैटिक होता है वो भी आपको साथ साथ कवर कराते हुए चल रही हूँ। अब दोस्तों और फैक्चुअल जानकारी तेलंगाना के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों बात और कुछ मैं देखो फैक्चुअल जानकारी तो दूंगी, और ये तो हो गई करंट की बात, इससे करंट में और क्वेश्चंस आ सकते हैं तेलंगाना से, तो वो भी आपको कवर करा दूंगी। पहले फैक्चुअल जानकारी जान लेते हैं, फिर जो इससे और करंट में क्वेश्चन बने हैं वो बताऊंगी आपको। दोस्तों अगर तेलंगाना की पहले हमें यही पता होना चाहिए कि तेलंगाना जो है दोस्तों ये लोकेटेड कहाँ पर है, मतलब ये कहाँ पर स्थित है भारत में। जो तेलंगाना राज्य है दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है अपने दक्षिण में। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये है अपने दक्षिण में स्थित। ये हो गया अपना तमिलनाडु, ये दोस्तों अपना तमिलनाडु है, ये हो गया अपना आंध्र प्रदेश। और दोस्तों यहाँ पर है, क्या है यहाँ पर? यहाँ पर है दोस्तों तेलंगाना। क्या है दोस्तों? यहाँ पर है अपना तेलंगाना स्थित, तेलंगाना स्थित। क्योंकि दोस्तों क्या होता है ना, जब हम मैप के थ्रू चीज़ों को आ, देखते हैं या फिर अगर मैं मैप के थ्रू आपको समझाऊंगी तो दोस्तों आप ज़्यादा मतलब कनेक्ट कर पाएंगे। अब आपको ये ध्यान में हो जाएगा कि भाई जो तेलंगाना राज्य है ये दक्षिण में स्थित है और कहाँ पर है, ये हो गया दोस्तों अपना तमिलनाडु, ये हो गया अपना आंध्र प्रदेश, इसके यहाँ पर स्थित है तेलंगाना। अब दोस्तों तेलंगाना के बारे में और जानकारी आपको देती हूँ। अगर दोस्तों पूछ ले कि तेलंगाना की राजधानी क्या है तो दोस्तों सभी को पता होगा तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। क्या है? हैदराबाद। ये आपको ध्यान में रखना है। दोस्तों अगर यहाँ के सीएम पूछ ले कि भाई यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, चीफ मिनिस्टर कौन है, तो दोस्तों ये हैं के चंद्रशेखर राव। कौन है दोस्तों? के चंद्रशेखर राव यहाँ के क्या है दोस्तों? यहाँ के सीएम है के चंद्रशेखर राव। दोस्तों अभी मैंने बता दिया आपको, अगर तेलंगाना की राजधानी, राजधानी ऑलमोस्ट सभी मेरे स्टूडेंट्स को पता होगी और दोस्तों पता होनी भी चाहिए। अपने जितने भी 28 स्टेट हैं इनकी कैपिटल आपको टिप्स पे होनी चाहिए। हर एक, हर एक स्टेट की राजधानी आपको एकदम याद ही होनी चाहिए, ठीक है। और जितने अपने यूटी हैं उनकी कैपिटल भी याद होनी चाहिए। अभी यूटी कितने हैं? यूटी है 8 और स्टेट कितने हैं दोस्तों? स्टेट हैं अपने, मतलब राज्य हैं अपने 28। अब दोस्तों अगर अपने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर पूछ ले तो आपको लगाना है के चंद्रशेखर राव। अब दोस्तों तेलंगाना के बारे में और जो करंट अफेयर से क्वेश्चन आ सकते हैं उनके बारे में आपको जानकारी दूंगी। दोस्तों तेलंगाना सरकार ने आसरा पेंशन शुरू किया। अगर आ जाए कि भाई आसरा, आसरा पेंशन किसने शुरू किया, कौन से राज्य ने आसरा पेंशन शुरू किया, और तीन चार आपको ऑप्शन में हो, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या तेलंगाना। तो आपको क्या लगाना है कि भाई आसरा पेंशन जो योजना है, आस, आसरा पेंशन शुरू की है, किसने की है, कौन सी सरकार ने की है, तो दोस्तों ये शुरू की है तेलंगाना सरकार ने। किसने? तेलंगाना सरकार ने। ये आपको ध्यान में रखना है। सेकंड दोस्तों जो तेलंगाना सरकार है इन्होंने तेलंगाना गवर्नमेंट ने अनुसूचित जाति के आरक्षण को, पहले यहाँ पर दोस्तों अनुसूचित जो जाति है इनको 6% आरक्षण दिया जाता था, लेकिन अभी बढ़ाकर कितना कर दिया है दोस्तों, इस पे आप 3 स्टार लगा लें, ये आपको किसी ना किसी स्टेट लेवल PCS में 100% क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्या दोस्तों जो तेलंगाना सरकार है इन्होंने अनुसूचित जाति के आरक्षण को 6% से बढ़ाकर कितना करने की बात की है, 10%। जो तेलंगाना गवर्नमेंट है दोस्तों ये अनुसूचित जाति के आरक्षण को 6 से बढ़ाकर 10% करेगी, ये आपको ध्यान में रखना है। डायरेक्ट परसेंट से भी क्वेश्चन आ सकता है कि तेलंगाना सरकार, तेलंगाना सरकार अनुसूचित जाति के जो आरक्षण है उसे कितने परसेंट बढ़ाने, बढ़ाएगी, ऐसे भी आ सकता है। ऐसे दे देंगे आपको 6 से 10%, मतलब छः से दस परसेंट बढ़ाएगी, छः से बारह परसेंट बढ़ाएगी, ऐसे देंगे। तो आपको क्या लगाना है कि भाई जो तेलंगाना सरकार है ये छः से दस परसेंट अनुसूचित जाति का आरक्षण करेगी, ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों बात करते हैं और क्वेश्चन यहाँ से कैसे बनेगा दोस्तों। तेलंगाना भारत का पहला वानिकी वानिकी विश्वविद्यालय स्थापित होगा। दोस्तों याद रखना है आपको, तेलंगाना में भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय स्थापित होगा। क्वेश्चन कैसे आएगा कि भारत का पहला भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित होगा? तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है, ये कहाँ पर स्थापित होगा? ये भी दोस्तों तेलंगाना में स्थापित होगा, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि मैंने लिया है अग्नि फाइव मिसाइल से। किससे दोस्तों? अग्नि फाइव मिसाइल से। अब देखो यही थी तेलंगाना के बारे में मैंने फैक्चुअल जानकारी भी दे दी, मेन है इसका कैपिटल आपको पता होना चाहिए, यहाँ के सीएम बता दिए। अब जो और करंट अफेयर से मुझे क्वेश्चंस मिले दोस्तों तेलंगाना के बारे में, वो सॉल्व करा दिए। अब दोस्तों बात करते हैं अग्नि फाइव मिसाइल की। किसकी दोस्तों? अग्नि फाइव मिसाइल की। दोस्तों क्वेश्चन है हाल ही में हाल ही में भारत ने अग्नि फाइव मिसाइल का पर, रात्रि परीक्षण कहाँ पूरा किया? क्या है दोस्तों क्वेश्चन? हाल ही में हाल ही में भारत ने अग्नि फाइव अग्नि फाइव अग्नि फाइव मिसाइल का रात्रि परीक्षण रा, रात्रि परीक्षण कहाँ पूरा किया? तो दोस्तों ये पूरा किया है ओडिशा में। कहाँ पर पूरा किया है दोस्तों? ये पूरा किया है ओडिशा में। ये आपको ध्यान में रखना है। <laughs> दोस्तों ठंडी बढ़ गई है बहुत ज़्यादा। अब आपकी मैडम के पास ना रिंग लाइट नहीं है। मैं क्या जुगाड़ करती हूँ, मैं ना जो हमारे बालकनी है उसका गेट खोल देती हूँ, विंडो वगैरह खोल देती हूँ कि थोड़ी रोशनी आए। तो दोस्तों इसलिए हाथ ना पूरे हाथ पैर थर थर कांपने लगते हैं। मैं सोच रही हूँ रिंग लाइट का थोड़ा अरेंजमेंट नहीं है अभी, रिंग लाइट ले लूँगी तो गेट बंद करके, खिड़की वगैरह बंद करके, पर्दे बंद करके तब क्लास लूँगी। लेकिन अभी सारा खोल रखा है तो एकदम हवा आ रही है। और आप सभी को पता है तीन चार दिन से दिल्ली में बहुत ही ज़्यादा ठंड बढ़ रही है। तो जब पढ़ाती हूँ ना तो ऐसे हाथ पैर एकदम ठंडे सुन पड़ जाते हैं। लेकिन अभी रिंग लाइट वगैरह का अरेंजमेंट नहीं है ना, जब हो जाएगा फिर गेट बंद करके क्लास लूँगी, ठंड लग रही है। <laughs> तो दोस्तों मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है किस तरह की किस तरह की दोस्तों ये भी अग्नि फाइव से ही क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन मैंने आपको क्या कराया, ये आपको ध्यान रखना है कि हाल ही में भारत ने अग्नि फाइव, हाल ही में भारत ने अग्नि जो फाइव है मिसाइल का रात्रि परीक्षण प्रारंभ रा, रात्रि परीक्षण पूरा कंप्लीट अगर आ जाए। क्या है दोस्तों क्वेश्चन? हाल ही में भारत ने, ये ध्यान रखना है, हाल ही में भारत ने किसका परीक्षण किया? तो अग्नि फाइव का किया। रात्रि में कहाँ इसको कंप्लीट किया आ जाए तो आपको पूरा किया है ओडिशा में, ये आपको ध्यान में रखना है। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों अग्नि फाइव से कैसे बनेगा कि किस तरह की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का रात्रि परीक्षण भारत ने 15 दिसंबर सन 2022 को किया। तो दोस्तों ये किया है इंटर कॉन्टिनेंटल, जो इसका किस तरह की बैलिस्टिक मिसाइल है ये, तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है इंटर कॉन्टिनेंटल ये मिसाइल है, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसका रात्रि परीक्षण कहाँ पर पूरा किया है, तो ये किया है उड़ीसा में। दोस्तों एक और क्वेश्चन है अग्नि फाइव से, ये है न्यू, न्यूक्लियर क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का रात में परीक्षण इंडिया इंडियन आर्म फोर्सेस की किस कमांड ने किया, किस कमांड से अगर आ जाए तो दोस्तों आपको लगाना है क्या है दोस्तों क्वेश्चन, अगेन एक बार रिपीट कर देती हूँ। न्यूक्लियर क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का रात में परीक्षण कहाँ पर हुआ है, यही मैंने बताया आपको, यहाँ पर ओडिशा में हुआ है। इंडिया आर्म्ड फोर्स की किस कमांड, किस कमांड ने किया, तो दोस्तों आपको कमांड याद रखना है स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड। क्या दोस्तों, स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड ने इसका परीक्षण, इस कमांड का क्या है, न्यूक्लियर क्षमता वाली बैलिस्टिक अग्नि फाइव, एकदम ये ऐसे आईएएस लेवल में ही पूछा जाएगा क्वेश्चन, आपको आराम से समझना है। न्यूक्लियर क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि फाइव का रात में परीक्षण हुआ, ये कहाँ पर हुआ, ये मैंने बता दिया दोस्तों, ये हुआ है ओडिशा में। कहाँ पर दोस्तों, ये हुआ है ओडिशा में। परीक्षण इंडिया आर्म्ड फोर्स की किस कमांड, अगर कमांड आ जाए, फोकस किस पे करना है दोस्तों, कमांड आ जाए तो कमांड है ये, कमा, ये कमांड का नाम है, इस कमांड ने किया, कमांड का नाम क्या है, स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड। क्या दोस्तों अगर कमांड का नाम पूछ ले तो आपको लगाना है strategic, strategic forces command. Move करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है Indian air force I I A F, Indian air force, Indian air force I A F ने किस देश की एयरफोर्स के साथ गरुड़, गरुड़ सेवन, गरुड़ सेवन, क्या है दोस्तों question, Indian air force I A F ने किस देश की एयरफोर्स के साथ गरुड़ सेवन सैन्य अभ्यास किया, तो दोस्तों ये किया है फ्रांस के साथ। किसके साथ दोस्तों, फ्रांस के साथ। क्या है, अगेन रिपीट कर रही हूँ क्वेश्चन दोस्तों, गरुड़ सेवन ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको आप एकदम माइंड में बैठा लेना। आपको दोस्तों किसी ना किसी स्टेट लेवल के PCS या फिर जो भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वहां पर ये जरूर देखने को मिलेगा। क्या है क्वेश्चन कि Indian, Indian air force IAF ने किस <clears throat> किस देश की एयरफोर्स के साथ गरुड़ सेवन सैन्य अभ्यास किया, तो दोस्तों ये किया है फ्रांस, फ्रांस के साथ। किसके साथ दोस्तों, फ्रांस के साथ, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत प्लस सिंगापुर की नौसेनाओं के बीच अक्टूबर सन 2022 को द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास हुआ, उसका नाम क्या है? क्या है दोस्तों क्वेश्चन, भारत प्लस सिंगापुर की नौसेनाओं के बीच अक्टूबर सन 2022 को द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास हुआ, उसका नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है सिमबैक्स। अगर आ जाए भारत और भारत और सिंगापुर आ जाए, भारत और सिंगापुर की नौसेनाओं के बीच अक्टूबर में, एक तो आपको यही पता होना चाहिए कि भाई भारत और सिंगापुर की सेनाओं के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ, कब हुआ, तो आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन में ऐसे भी आ सकता है कि सितंबर सन 2022 को हुआ, जून सन 2022 को हुआ, नवंबर सन 2022 को हुआ या अक्टूबर सन 2022 को हुआ। तो अगर ऐसे आ जाए तो आपको लगाना है कि भाई अक्टूबर सन 2022 में इनके बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ। अब दोस्तों आगे क्या है, द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास हुआ, उसका हमें नाम बताना है। भारत और सिंगापुर के बाद बा, जो भारत और सिंगापुर है इनका संयुक्त सैन्य अभ्यास अगर दोस्तों पूछ ले तो आपको इनके अभ्यास का नाम ध्यान में रखना है। इनके अभ्यास का नाम है सिमबैक्स। क्या दोस्तों? सिमबैक्स। बस आपको सिमबैक्स ध्यान में रखना है। ये कब से कब तक हुआ, ये आपको ये तो पता चल गया अक्टूबर सन 2022 में हो। कब से कब तक हुआ अक्टूबर में? तो दोस्तों ये 26 से 30 अक्टूबर के बीच में हुआ। कब से कब तक हुआ? 26 से 30 अक्टूबर के बीच में, मतलब कि चार दिन चला। ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि ये ये है भारत प्लस यूएसए की सेनाओं के बीच टाइगर ट्रफ। क्या है दोस्तों? Bharat plus USA, Bharat plus USA की सेनाओं के बीच टाई, टाइगर ट्रफ अभ्यास सन 2022 कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये आयोजित किया गया विशाखापट्टनम में। कहाँ पर आयोजित किया है? विशाखापट्टनम पट्टनम में। मूव करते हैं, आपको ध्यान में रखना है टाइगर ट्रफ अभ्यास। अगर टाइगर ट्रफ अभ्यास आ जाए तो आपको क्या लगाना है? विशाखापट्टनम में इसका क्या हुआ? आयोजन हुआ, ठीक है, सन 2022 में। और ये जो टाइगर ट्रफ टाइगर ट्रफ अभ्यास है ये किस किस के बीच में है? तो आपको ध्यान में ऐसे देंगे आपको, भारत और फ्रांस के बीच में, भारत और जापान के बीच में, भारत और यूएसए के बीच में, या इनमें से कोई नहीं, ऐसे करके चार ऑप्शन में देंगे। तो आपको क्या लगाना है कि भाई जो ये टाइगर ट्रफ अभ्यास है जो सन 2022 में हुआ है, आयोजन हुआ है विशाखापट्टनम में, इसका इसका मतलब ये किस किस के बीच में हुआ? भारत और यूएसए के बीच में। किसके बीच में? भारत और यूएसए, भारत और अमेरिका के बीच में। ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत ने किस देश के साथ, भारत ने किस देश के साथ जिमैक्स, जिमैक्स, जिमैक्स ध्यान में रखना है। भारत ने किस देश के साथ जिमैक्स सन 2022 युद्ध अभ्यास किया? दोस्तों हर कक्षा में मैं आपको युद्ध अभ्यास से क्वेश्चन करवा रही हूँ, क्योंकि दोस्तों ये जो हम युद्ध अभ्यास के क्वेश्चन है, ये जो संयुक्त सैन्य अभ्यास के क्वेश्चंस हैं, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है ना। सो दोस्तों ये सिर्फ आपको स्टेट लेवल PCS में देखने को मिलेंगे, बल्कि दोस्तों UPSC में भी यहाँ से आपको किसी ना किसी संयुक्त सैन्य अभ्यास से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और जो अपने ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वहाँ पर भी कोई ना कोई एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। दोस्तों मैं हमेशा बताती हूँ, ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं जहाँ से करंट अफेयर में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। एक तो संयुक्त सैन्य अभ्यास हो गया, एक अपना ये सूचकांक हो गया, और अपना ये जो कैपिटल से पूछ लेते हैं, करेंसी से पूछ लेते हैं, तो और जैसे नाम परिवर्तित होते हैं। दोस्तों ये कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो जैसे अभी तो मैं यहाँ पर आपको जो भी मुझे जैसे करंट में चल रहे हैं वो संयुक्त सैन्य अभ्यास करा देती हूँ, वो सूचकांक करा देती हूँ। लेकिन दोस्तों आगे मैं कक्षाओं में कैसे कराऊंगी, जैसे अब ये सन 2022 खत्म होने वाला है, तो जितने भी सन 2022 में संयुक्त सैन्य अभ्यास हुए हैं, जितने भी नए सूचकांक जारी हुए हैं, एक एक क्लास में मैं वो सारे आपको ख़त्म करवा दूंगी। जैसे एक दिन हम सूचकांक, जितने भी महत्वपूर्ण सूचकांक जारी हुए हैं वो कर लेंगे, एक दिन हम अपना संयुक्त सैन्य अभ्यास कर लेंगे, एक दिन जितने भी नाम परिवर्तित हुए हैं वो कर लेंगे। तो दोस्तों वो सब भी मैं आपको कवर करा दूंगी। फिलहाल आप जो मैं ये चीज़ें करवाती चल रही हूँ ये आप याद करते हुए चले, क्योंकि तब जब हम करेंगे ना, जैसे अगर हमने सूचकांक से लिया तो जब मैं आपको कराऊंगी तो उसमें बहुत सारे तो ऐसे होंगे जो हम पहले से ही कर चुके हैं, तो आप आपकी रिवीजन टाइप हो जाएगी और एक साथ आपको क्लास में मिल जाएंगे, तो आपको वो बाद में रिवीजन करने में भी हेल्प करेंगे। तो दोस्तों जैसे ये है, भारत ने किस देश के साथ जिमैक्स जिमैक्स सन 2022 अब युद्ध अभ्यास किया। तो दोस्तों ये अगर जिमैक्स आ जाए तो आपको ध्यान में रखना है ये युद्ध अभ्यास है भारत और जापान के बीच। जिमैक्स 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 ऐसे भी कि भाई जा जी जा से ध्यान रख ले, भारत का तो है ही जिमैक्स, भारत का तो है ही, भारत का किस देश के साथ पूछा है तो ज है ना, जा से ही अपना जिमैक्स है और जा से ही जापान। ऐसे आप ट्रिक से भी याद कर ले। मैं दोस्तों हमेशा कहती हूँ कि हर प्रकार के स्टूडेंट होते हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के स्टूडेंट होते हैं, किसी को रट के चीज़ें याद हो जाती है, कोई ट्रिक से याद कर लेता है। तो जो बच्चे रट के भी याद करते हैं ना, हमारी सोसाइटी में ऐसा कहते हैं भाई यू तो रटू तोता है, ऐसा किताब दे दो यू रट लेगा, मतलब यू समझता नहीं है चीज़ों को, ऐसे करके बोल देते हैं ना। तो दोस्तों रटना भी कोई बुरी बात नहीं है, रटना कोई बीमारी थोड़ी ना है, वो एक अपने बच्चे का याद करने का तरीका है बस। और दोस्तों अल्टीमेटली अपना गोल क्या है कि भाई हमें एग्जाम को क्रैक करना है, हमें कोई महारथी या पीएचडी तो किसी सब्जेक्ट में करनी नहीं है। तो जिस बच्चे को जैसे याद हो वो वैसे कर ले, किसी को अगर रट के याद हो रहा है वो रट के याद कर ले, कोई समझ के चीज़ों को याद कर लेता है तो वो समझ के कर ले। कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो भाई ट्रिक लगा के चीज़ों को याद कर लेते हैं तो वो ट्रिक से कर ले। देखो हमें जहाँ पर ज़रूरत होती है तो हम ट्रिक से भी याद करते हैं। अब अगर ये जिमैक्स है, अब तो भाई जिमैक्स हमने ऐसे याद कर लिया कि भाई भारत का किस देश के साथ है कि भाई जा से ही जापान है और जा से ही अपना जिमैक्स शुरू हो रहा है, तो अब जहाँ पर भी आएगा जिमैक्स दिखा आपको, जा से शुरू हो रहा है, जा से जापान, तो आप जापान ही लगाएंगे। तो दोस्तों।
मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है इसरो ने भारत के सबसे शक्तिशाली rocket G S L V mark third का नाम बदलकर क्या रखा? क्या है दोस्तों क्वेश्चन? इसरो ने इसरो ने इसरो इसरो ने भारत के सबसे शक्तिशाली सबसे शक्तिशाली अगर रॉकेट आ जाए तो आपको क्या ध्यान में रखना है दोस्तों? ये है G S L V mark third. जो अपना सबसे शक्तिशाली रॉकेट है वो कौन सा है दोस्तों? G S L V mark third. एक तो यही आपको ध्यान में रखना है। एक इस क्वेश्चन से दोस्तों दो क्वेश्चन बन रहे हैं अपने। अगर ये आ जाए कि भाई भारत का सबसे शक्तिशाली रॉकेट कौन सा है, तीन चार ऑप्शन में, तो आपको क्या लगाना है दोस्तों? आपको लगाना है G S L V mark third. क्या दोस्तों? G S L V mark third. लेकिन अभी इसरो ने इसका नाम बदल दिया है, नाम बदलकर क्या रखा तो वो आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये कर दिया है एल वी एम थर्ड। क्या कर दिया दोस्तों? एल वी एम थर्ड, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों आज के अपने लास्ट क्वेश्चन पे, जो कि है बंगाल की खाड़ी। क्या दोस्तों? बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवाती तूफान का नाम सितरंग, सितरंग किस देश ने रखा? दोस्तों जो ये जैसे जो भी तूफान आ रहे हैं ना अभी, इनका नामकरण किया जाता है। जैसे किसी चक्रवाती तूफान का नाम अपना श्रीलंका कर देता है, किसी का अपना थाईलैंड कर देता है, तो जो ये नामकरण होता है यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अभी कैसे क्वेश्चन है कि भाई बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवाती तूफान का नाम सितरंग, सितरंग ध्यान में रखना है, सितरंग किस देश ने रखा? तो दोस्तों ये सितरंग नाम रखा है थाईलैंड ने। किसने दोस्तों? थाईलैंड ने। अब आप सभी को पता होगा बंगाल की खाड़ी कहाँ है जहाँ पर ये सितरंग तो अपना चक्रवाती तूफान आया। तो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, ये हो गया अपना अरब सागर। क्या दोस्तों? इधर है अपना अरब सागर, इधर दोस्तों है नीचे अपना हिंद महासागर, हिंद महासागर, हिंद महासागर, इधर है दोस्तों अपना बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी। तो दोस्तों यहीं पर आया है क्या अपना सितरंग चक्रवाती तूफान, सितरंग चक्रवाती तूफान। और इसका ये नामकरण दोस्तों किसने किया? तो ये आपको ध्यान में रखना है, ये किया है थाईलैंड ने। किसने दोस्तों? ये किया है थाईलैंड ने। तो दोस्तों ये थी आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास। आज दोस्तों ये अपनी इकतालीस नंबर की करंट अफेयर की क्लास है। इससे पहले मेरे 40 लेक्चर ऑलरेडी मेरे channel E P S by Preeti Singh पर आप देख सकते हैं, जो भी मेरे साथ नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं, क्योंकि बहुत से दोस्तों को नहीं पता मैं पढ़ाती भी हूँ और मेरा चैनल का नाम वो पूछते हैं कि मैम आप किस चैनल पे पढ़ाते हैं, आप कौन-कौन सी कक्षाएं ले रहे हैं। तो दोस्तों अभी मैंने जी एस सेकंड जो कि है अपना भारतीय राज व्यवस्था वो शुरू करा रखा है। एक हिस्ट्री का लेक्चर भी डाला था दोस्तों, लेकिन वो मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई क्योंकि दोस्तों टाइम की एक बाउंडेशन है। दो क्लासेस डिज़ाइन करने में दोस्तों, उनका कंटेंट तैयार करने में रात के तीन तीन चार चार बज जाते हैं, फिर सुबह उठ के बोर्ड पे लिखना और फिर उन क्लासेस को सूट करना, तो पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता है। तो अभी मैं अकेले तीन चार क्लासेस नहीं करवा सकती हूँ, लेकिन मैं जल्द ही, बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स की डिमांड है कि मैम आप ज्योग्राफी करवा दें, आप इतिहास करवा दें, तो दोस्तों आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
इसी महीने मैं अपना जीएस सेकंड जो कि अपना भारतीय राज्य व्यवस्था उसको कंप्लीट करा दूंगी। उसकी कंप्लीट होते ही मैं दो क्लासेस अपना इतिहास भी साथ साथ और भूगोल भी अपना कंटिन्यू करा दूंगी। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, जल्द से जल्द मैं आपका पूरा सिलेबस स्टेट लेवल PCS का, जो बच्चे एसएससी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उनका मैं कंप्लीट सिलेबस करवा दूंगी, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। रिक्वेस्ट दोस्तों यही है, प्लीज़ आप कक्षा को लास्ट तक देखें, जो मैंने पहले लेक्चर डाल रखे हैं आप उन्हें देखें। थर्टी टू लेक्चर दोस्तों मेरे जीएस सेकंड जो कि है अपनी भारतीय राज्य व्यवस्था मतलब कि इंडियन पॉलिटी वो कवर कराए हैं, उसमें मैंने बहुत सारे टॉपिक दोस्तों ऑलमोस्ट कवर करा दिए हैं। सेकंड दोस्तों चालीस लेक्चर मेरे ऑलरेडी करंट अफेयर के कवर हो चुके हैं। आज ये फोर्टी नंबर की लेक्चर की क्लास है, इसे मैं शूट करके डाल दूंगी दोस्तों। कई दोस्तों की क्वेरी है कि मैम हमारे पास आपकी क्लास नहीं आती है या लेट पहुंचती है, तो दोस्तों उसी का कारण उसका कारण ये है, या तो आपके पास वीडियो मेरी एजुकेशन की अचानक पहुंच रही है या फिर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यही करना है, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो लेट इसलिए पहुँचती है, आपको नोटिफिकेशन इसलिए नहीं मिलता है, आपने जो बेल आइकन होता है ना, ऑल बेल आइकन दबा ले, उससे दोस्तों जब ऑल बेल आइकन आप दबा लेंगे तो उससे क्या होगा, जब भी मैं अपनी वीडियो शूट करके डालूंगी तो दोस्तों आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। और जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ, अपने घर का सबसे शांत कोना जहाँ पर कोई हलचल ना हो, चाहे आप टेरिस पे अभी जैसे ठंडी पड़ रही है काफ़ी, तो यहाँ <laughs> रूम में तो बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, अगर आपके मतलब ऊपर छत है घर के तो आप वहाँ पर जाके एकांत में अपना कानों में लीड लगाएं, फ़ोन को सामने रखें। और दोस्तों अपने जो चीज़ें आपको याद हो जाती हैं उनको नोट नहीं करना है, उनका रिवीजन करना है। जैसे संडे में क्लास नहीं लेती हूँ तो संडे को आप उन क्लासेस का मेरा रिवीजन करें। और जो चीज़ें आपको याद नहीं हो रही, डिफ़िकल्टी हो रही है याद करने में, तो दोस्तों उनको आपको क्या करना है, अपना पेन पेपर ले, उस पर नोट कर ले और उनको बार बार रिवाइज़ करें। तो दोस्तों यही याद करने की, कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करने की यही ट्रिक होती है, जितना आप रिवीजन करेंगे उतना ही आप सक्सेस के करीब जाएंगे। क्योंकि प्रीति मैम क्या बोलती है दोस्तों, अल्टीमेटली दोस्तों सक्सेस की जो की होती है वो होती है अपनी रिवीजन, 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 रिवीजन। आप जितना रिवीजन करेंगे ये उतनी जल्दी ही आप अपनी सक्सेस को अचीव करेंगे। तो दोस्तों ये थी आज की अपनी करंट अफेयर की क्लास। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे, मैम का एफर्ट आपको दिख रहा हो, मैम के पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और बस मेरा दोस्तों यही है, प्लीज़ लाइक तभी करें जब हमेशा बोलती हूँ वीडियो अच्छी लगे, लेकिन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ये रिक्वेस्ट मैं आपसे ज़रूर करूँगी। प्लीज़ दोस्तों आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दोस्तों हम गांव-गांव तक अपनी ये एजुकेशन की वीडियो को भेज पाएँ। और जो दोस्तों गांव में एक बच्चे का सपना होता है सरकारी नौकरी पाने का या अपना एसडीएम डीएसपी बनने का। दोस्तों उनका जो सपना है मात्र एक सपना बनकर ना रह जाए, क्योंकि दोस्तों अगर एक स्टूडेंट का सपना टूटता है, बिखरता है, तो सिर्फ वो उस स्टूडेंट का ही नहीं वो सपना टूटता, बाकी जो उसके दोस्तों फैमिली में फेथ होता है अपने बच्चे पे, उनका एक सपना होता है हमारा बच्चा ये करेगा, हमारा बच्चा ये बनेगा, तो दोस्तों अगर वो पूरा नहीं कर पाता है तो पूरा परिवार ही जीते जी मर जाता है। तो दोस्तों हमें ऐसा नहीं करना है। अगर हम किसी के सपने में अपना थोड़ा भी योगदान दे पा रहे हैं तो दोस्तों वो हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात होगी। तो दोस्तों आज आज मैं पूरी हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगी कि आपको शाम तक सारे नोट्स प्रोवाइड कर दूँ, जितने भी मेरी चार पांच क्लासेस के रुके हुए हैं। तो आप मेरे टेलीग्राम लिंक से डिस्क्रिप्शन में मैं अपना टेलीग्राम लिंक डाल दूंगी, उससे ज्वाइन हो जाना। शाम को दोस्तों हंड्रेड परसेंट मैं कैसे भी टाइम निकालूँ, कैसे भी मैनेज करूँ, शाम तक मैं आपको सारे नोट्स टेलीग्राम पर डाल दूंगी। तो सभी को वो नोट्स क्या करने हैं, प्रिंट में निकलवा लेने हैं, फ़ोन से नहीं पढ़ना, क्योंकि फ़ोन से पढ़ोगे ज़्यादा तो आंखें ख़राब होनी शुरू हो जाएंगी। तो मैं नहीं चाहती मेरे किसी भी स्टूडेंट की आंखों पे इफेक्ट हो, तो आपको प्रिंट में चीज़ें निकलवा लेनी है। उससे क्या होगा दोस्तों, उससे जो भी चीज़ें मैं नहीं बताती हूँ, अगर किसी स्टेट से रिलेटेड आपको नई इन्फॉर्मेशन देती हूँ तो आपको उसमें साथ साथ ऐड करते हुए चलना है। तो दोस्तों यही होता है एक अच्छी तैयारी का तरीका। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आई आई होप आपको मेरी क्लासेस से काफ़ी लाभ प्राप्त हो रहा है, तो इसके लिए आप सभी का मैं शुक्रिया अदा अदा करती हूँ। ऐसे ही मेरी क्लासेस को देखते रहें और पूरा सपोर्ट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और दोस्तों अच्छे से अपनी पढ़ाई करते रहें। हंड्रेड परसेंट फोकस सिर्फ आपको अपनी पढ़ाई पर करना है, इधर उधर सोसाइटी में क्या हो रहा है उस पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना, आ, कौन आपके बारे में क्या कह रहा है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब आप सक्सेस को अचीव कर लेते हैं तो सबकी विचारधारा दोस्तों ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती है। तो दोस्तों इसी मोटिवेशन बात के साथ ख़त्म करते हैं आज की क्लास। मिलते हैं आपको अगली क्लास जीएस सेकंड में, जो कि है अपनी भारतीय राज व्यवस्था। धन्यवाद।